हलो दोस्तों कैसे हो आप लूप मेरा नाम है अब्तुल और आप देखरें टॉक विद अप्दुल यूट्यूटीव चैनल अज दो अपडेट है एक साथ गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एन इंजिनर्स लिमिटेड की और से और दूसरी मिश्रा दातु निगम लिमिटेड दोनों अपडेट्स के बारे में डीटेल में बात करूँगा अगर आप विडियो को एंड तक जरूर से देखना इसी के साथ आज की विडियो शुरू करते है अगर आपको मेरे विडियो पसंद आती है और रेगूलर चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बैल लेकन को इसलिए प्रेस करना तकि 6 बचे जब भी मैं विडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन आपके मोबाल पर मिल जाए और विडियो को लाइक जरूर से कर देना शुरू करने से पहले आपको पहले ही बता देता हूं कि यह अप्रेंटिशिप के अपडेट है तो भई आप एना यह सेलरी कम है ऐसा सोच के विडियो मत छोड़ देना क्योंकि सेलरी कम नहीं है काफी अच्छी खासी सेलरी आपको मिलने वाली एप्रेंटिशिप में है तो भई सबसे पहले अगर आपने अप्रेंटिशिप कर लिए कहीं पे भी तो आप अप अप्लाइ नहीं कर सकते हो तो आप सिर्फ विडियो को लाइक कर दीजिए और विडियो को यहां पर छोड़ सकते हो नाउ सबसे पहले डिपलोमा इटी एन ग्रेजवेट्स यह इन लोग के लिए वेकेंसी है तो पहले मैं बात करूंगा गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एन इंजिन कुछ भी नहीं है सीधा यहां पर सेलेक्शन होगा है दोक्यमेंट वरिफिकेशन के लिए प्यॉर ली आपके मार्क्स के बेजिस पर तो अगर आप इटी इसे बिलॉंग करते हो तो आपने अगर ओल इंडिया ट्रेट टेस्ट दी हुई है तो यह ब्रांचिस है जो इटी म मैं अपलाई कर सकते हैं यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ और अगर आपने 10 स्टांडर्स इट किया हुआ है तो आप अपलाई कर सकते हो उसके लिए ट्रेट अपरेंटरिकल इसे फ्रेशर वाली वेकेंसी में अपलाई करना है आपका कोई दोस्त है उसको वीडियो नहीं आती है तो यह ग्रेजवेट के लिए है तो यह ब्रांचिस से अगर आपने क्या हुआ है तो आप यहां पर अपलाई कर सकते हो दूसरा सबसे इंपोर्टेंट टेक्नीशन यानि डिप्लोमा वाले तो सेम ब्रांचिस मेकैनिकल इलेक्ट्रिकल अच्छा सेम नहीं है साइंस की जगह पर इन्होंने यहां पर इलेक्ट्रोनिक्स और टेली कॉम्मिनिकेशन और सिविल यहां पर बोला है तो बाई अगर आप 2020 वाले हो तो पहले ही बता दिया था 2017 से पहले हो तो भी आप अलिजिबल नहीं हो यहां पर किसी भी तरह की फीस चार्ज नहीं की जा रही है तो इस चीज़ का भी खास आप ध्यान रखिए अगर आप एपलाई करते हो तो आपका कोई यहां पर लॉस नहीं होता है अब मैं इंपॉर्टेंट बात पर आ जाता ह है बड़ी-बड़ी PSU में कई बारे से नोटिफिकेशन में हम देखते हैं अगर आप टेक्नीशन डिप्लोमा से जाते हो तो कॉलकता में 10,000 व्रांची में 9,000 बाकी ट्रेड फ्रेशर के लिए 6,000 ट्रेड एप्रेंटिशिप एक्स आइटिय के लिए 7,000 लेकिन मैं जानता अगर आप graduate apprenticeship में apply करते हो डिप्लोमा के लिए आपको वही portal पे जाना है लेकिन slash करके bots portal करके आता है अगर डिप्लोमा वाले हो तो वैसे मैं graduate apprenticeship में किस तरह से apply करते हैं किस तरह से profile अपनी approve करवाते हैं उसकी पूरी detail वीडियो approval के साथ बने हुए किस तरह से approve करना है application procedure simple है लेकिन apply procedure सिर्फ इतना नहीं है उसके बाद आपको जाना है G.R.A.C. मतलब garden reach shipbuilders and engineers limited के website पे वहाँ जाके आपको form फिलप करना रहेगा और उस form में mhrd.net portal के आपकी जो approve होने के बाद की जो ID होगी वो मांगी जाएगी तो वहाँ पे enter करनी है तब जाके आपका application form य because approve होने में कई बार एक हफता भी लग जाता है वैसे तीन दिन में हो जाता है लेकिन कई बार ज्यादा टाइम लगता है तो इस चीज़ का खास ज्यान रखना अगर आप apply कर रहे हो तो 21 इसकी last date है stipend काफी बढ़िया है apply कर देना और मुझे comment करके जरूर से बताना आप में से कौन-कौन यहाँ पर apply कर रहा है और description में सारी links मैंने दे दिए Garden Ridge Shipbuilders की अलग से link होगी वो चेक कर लेना अब बढ़ते हैं हम दूसरी update की और जो की है मिश्रा दादू निगम Limited की और से ये भी एक apprenticeship की update है और इसके अंदर यहाँ पे इन्होंने walking interview रखा हुआ है वह walking interview ल ने नहीं होगी वैसे मिश्रा दादू निगम Limited में walking interview सिफ है आपको यहाँ पर shortage किया जाएगा और बुलाया जाएगा आपको वहाँ जाना रहेगा और आपको interview देना रहेगा यहाँ पर process interview वाली है GRAC मतब इससे पहले वाली update में direct selection था बिना interview बिना return test के अब अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे graduate में कौन apply कर सकता है तो अगर आपने metallurgy से किया हुआ है mechanical से किया है electrical से किया है या फिर instrumentation से किया है या फिर civil से किया है apply कर सकते हो आप और अगर आपने diploma किया हुआ है तो आप metallurgy, mechanical, electrical, instrumentation and civil यह ब्रांचेस से आप apply कर सकते हो walking interview देने अब जाना है तो 19th March इसका walking interview है trade apprenticeship में और वहाँ पे return test रहेगी इन्होंने clearly बताया हुआ है कि भाई trade apprenticeship ITI वालों के लिए यहाँ पे return test रखी जाएगी और इसमें जो ब्रांचेस है fitter, welder, turner, electrician, machinist भाई fitter, welder and turner की 28th को है, electrician, machinist की 21 March है यहाँ पे इन्होंने walking interview का location auditorium corporate hostel building कहा है और open notification में कंचनबाग है अब यह हैदराबाद भी है फिर auditorium corporate hostel building है और नीचे यहाँ पे कहा गया है मिठानी CPS office near to DMRL भाई यह exactly location कहां पे यह मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं खुद query करके एक बार आपको update हमारे telegram channel में दे दूँगा आप हमारे telegram channel को join कर सकते हूँ या फिर आपको अगर किसी को पता है authenticate पता है तो comment करके मुझे बताना तो भाई वो comment को मैं pin कर दूँगा ठीक है क्योंकि यह चीज मुझे समझ भी नहीं आ रहे तो बिना कामका आपको बदा के कोई मतलम नहीं एक बार इसके बार में पूर inquiry करना उसके बाद ही आप सोच समझ के apply करना ठीक है सब्सक्राइब करवा लो मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट में तब तक के लिए गुडबाई टेक केर